No.1, Question No.1 start करने से पहले हम जरूर कहेंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए जैसे ऐसे वीडिया आपको continuously मिलते रहें तो statement आ रहा है कि which of the following statement is incorrect तो क्या पूछा है इसमें से गलत कौन सा है तो हमेशे याद रखिए है correct पूछा गया है कि incorrect पूछा गया है तो यहाँ दिया हुआ है cyclic photo phosphorylation involves PS1 and PS2 तो देखिए यही statement गलत है पहला ही statement गलत है cyclic photo phosphorylation में दोनों photo system involved नहीं होते तो पहला ही statement गलत हो गया है तो answer तो यह पहले ही सही हो चुका है answer number यह बागी देख लेते हैं बोट ATP and NADPH are synthesized during non-cyclic photo phosphorylation यह कह रहे हैं non-cyclic photo phosphorylation में ATP और NADPH दोनों synthesize होते हैं यह सही है फिर है कि stroma lamella has photo system 1 only and lack NADP deductase यह भी सही है फिर करना grana lamella has both PS1 and PS2 यह भी सही है तो इसमें जो option गलत है वो यह आला है पहला वाला कि cyclic photo phosphorylation wall PS1 PS2 खाली एक होता है दोनों photo system नहीं होते आई चलते next question की तरफ question number 2 देखिए इसमें भी पूछा गया है which of the following statement is correct क्या पूछा गया है correct पूछा गया है ठीक है तो आपको इसमें से सही answer ढूड़ना है ठीक है तो option है some of the organisms can fix atmospheric nitrogen in specialized cells तो कुछ organism atmospheric nitrogen को fix कर देते हैं उन cells को क्या कहते हैं sheet cells कैसा ही है जी नहीं यह गलत है उन cells का नाम होता है heterocyst क्या नाम होता है heterocyst fix करते हैं ठीक है फिर fusion of two cells is called karyogamy तो karyogamy क्या होता है fusion of two cells नहीं होता है fusion of two nuclei होता है दो nucleus का fusion karyogamy होता है तो यह भी statement गलत है थर्ड देखते हैं यह fusion of protoplasm क्या कह रहा है fusion of protoplasm between motile and non motile gametes इस काल plasmogamy तो कह रहा है कि दो motile या non motile gametes के fusion को plasmogamy कहते हैं उनका protoplasm fuse करता है तो यह क्या सही यह option सही है बलकुल चौथा रहा है कि organisms that depend on living plants are called saprophytes कह रहा है organism that depend on living plants saprophytes कहलाते हैं गलत है saprophytes नहीं कहलाते है यह decay और dead organisms कहलाते है ठीक है तो इसका एक ही आंसर सही आ रहा है हमको करेंट रुणना था वो यह है fusion of protoplasm कहलाता है plasma gamma okay आई चलते हैं next question की तरफ question number 3 यहां match करना है तो हम direct match करने की यहां पर प्रयास करेंगे पहला दिया हुए यहां दिया हुआ है चौर reduction किसका क्या काम होता है utility क्ळाश किया करता है वो कनफर्ट करता है ammonia को नित्राइट में किसको के rotary को करता है शुकुत या क्या करता है यह है exist few come Questions आपको क्लियर होगा कि- कन वर्जन करता है ए एक्मास्फेरिक नाइंट्रोजन तो यह विक्सीशन करता हूई इक्समास्फेरिक नाइट्रोजन जहutा है उसको एमोनिया तो आई चलते हैं नेक्स्ट कोशन की तरफ नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर फोर फिर इसमें पूछा गया है कि इसमें से गलत कौन सा है ठीक है तो आपको जोड़ना है तो हम सारे कोशन यहां देखते हैं पहला कह रहा हूं तो यह क्या सही स्टेटमेंट है हाँ यह सही स्टेटमेंट है सही है फिर द्रिअलों आफ ऑफ एन दलास पूर्ट है मेरोबेग रेस्पेरेशन में ये भी बात से कुछ सही है आखरी में होता है बिलकुल इनलेक्ट्रॉन ट्रांस्पोर्ण मलब ETC साइकिल में वन मॉलेक्टॉल ओफ NADH गिव राइस तो 2 ATP एन 1 FADH2 ये गलत है वन मॉलेक्टॉल ओफ NADH जो है दो ATP नहीं देता है तीन ATP देता है ठीक है तो ये तो गलत है ठीक है तो ये जो है आपका गलत हो गया ATP is synthesized to complex 5 तो ये भी option आपका सही है तो इसमें गलत आंसर कौन सा है क्या बुचा incorrect वो third वाला है बाकी सभी statement सही है तो इसका answer C होगा बाकी statement भी अपने आप में question है इनको भी याद कर लिजेगा इन questions को आई चलते है question number 5 की तरफ ठीक है question number 5 कह रहा है कि in some members in some members of which of the following pairs of families families के नाम याद यह हुए है इनके कुछ member में क्या होता है pollen grains retain their viability for months after release जो pollen grain होते हैं इनके यह बहुत दिनों तक जीवित रहते हैं या viable रहते हैं बहुत दिन तक कई month तक after release भी अपनी viability बना के रखते हैं तो वो कौन सी families है रोजेसी, लेगमिनेसी है पोईसी, रोजेसी है पोईसी, लेगमिनेसी है आईए देखते हैं इसमें क्या हो सकता है तो आप यह याद रखिए कि यह भी NCRT का ही question है तो इसमें तीन families ऐसी होती है एक रोजेसी होती है दूसरी लेगमिनेसी होती है और तीसरी होती है solenेसी यह तीन family ऐसी है जिसमें pollen gains बहुत देड़ तक viable रह सकते है और poesy में नहीं होती है इसमें तो इसमें तो इस तीनों आप्शन तो गलत हो गए ठीक है तो फिर रोजेसी और लेगमिनेसी होणा ऑप्शन तो सही है तो इसका answer है रोजेसी और लेगमिनेसी अगर солenेसी भी लिखा होता, और वो भी सही है लेकिन Solidity को Poesies साह लिखा है तो Poesies इसमें नहीं हो सकता अई चलते हैं Next Question की तरह Question No.6 देखें फिर कह रहा है identify the correct statement तो इसमें से आपको क्या करना है सही statement ढूणना है आई देखते हैं क्या क्या statement है एक एक statement देखते हैं पहला कह रहा है split gene arrangement is characteristic of procarrior split gene मतलब split gene मतलब उसमें introns और exons दोनों present है तो procarrior में भी होता नहीं है यह तो eukaryor में intron exon होता है तो यह गलत statement है दोसा statement है in capping capping की बात हो रही है methyl guanacine triphosphate is added to three dash end तो three dash end पे नहीं यह तो five dash end पे होता है तो यह भी आपका गलत statement है फिर कहरा RNA polymerase binds with row factor to terminate the process of transcription and bacteria तो यह सही है RNA polymerase row से bind करके row factor से bind करके terminate करता है और initiation के लिए sigma factor होता है ठीक है d statement क्या है the coding strand in a transcription unit is copy to messenger RNA कहरा जो coding strand होता है वो messenger RNA पे copy हो जाता है coding नहीं होता है template वाला होता है यह question में पहले भी solve करा चुका हो तो template strand messenger RNA को code करता है ना कि coding करता है तो यह भी option गलत है सही वाला से विए है कि RNA polymerase row से bind करके terminate कर रहा है transcription को और sigma से bind करके initiate करता है आई चलते है next question की तरफ यहां भी matching है ठीक है थोड़ा easy question मुझे लग रहा है question number seven list one को list two स्माच करना है तो protein fatty acid nucleic side nucleic acid लिखा हुआ है और यहां कुछ option दिये हुए है तो peptide bonds लिखा हुआ है तो देखिए protein में peptide bond होते हैं तो यह तो पहले ही match हो गया तो इसमें double bonds होते हैं इसी double bond ठीक है nucleic acid में क्या होते है फॉस्फोर डायस्टर दो नुकलोटाइट कैसे connected रहते हैं वाया फॉस्फोर डायस्टर बेंद और basis कि से connect होते हैं वह hydrogen bond से होते हैं पॉलिसेक्राइट मलब कार्भोईटेट्स यह किसे bonded होते हैं आपसे मोनोसेक्राइट होते हैं क्लाइकोसिटिक bond ठीक है तो options clear है आई चलते हैं नेक्स कोशन की तरफ यह भी matching का कोशन है question number 8 अब match में बहुत से question individually बन जाते हैं और nursing के question में मैं expect कर रहा हूँ कि matching के question नहीं आएंगे direct question आएंगे लेकिन इससे direct आ सकते हैं यहां cell cycle phases की बात आ रही है S phase लिखा है G2 phase, quescent phase और G1 phase S phase में क्या होता है बताइए S phase में replication होता है तो कही replication दिया है यह दिया है DNA replication तो S phase तो आपकी DNA replication हो गई ठीक है G2 phase में क्या होता है G2 phase में आपका होता है protein synthesis तो कहीं लिखा हुआ है जी हां लिखा हुआ है proteins are synthesize तो इसको option हो गया पहला वाला okay quescent stage, quescent stage क्या होता है, quescent का मतलब ही बंत एक तरह की से stop stage होता है तो inactive phase होती है, quescent phase ठीक है फिर G1 phase तो G1 phase तो चौथा option बचा यह होगा interval between mitosis and DNA replication तो आपको पता है mitosis होता है और DNA replication होता है ठीक है DNA replication तो आपका S phase में होता है यह तो आपको पता है और इसके बीच का जो phase होता है mitosis और DNA replication का पीच का यह आप यह कर रहता है G1 phase और G2 phase में क्या होता है protein का synthesis होता है तो stages of cell cycle भी आप अच्छे से पढ़ लिजेगा आई देखते है next question पहले statement पढ़ लिजे कह रहा है कि hybridization का question है यह मैं भी समझा दे रहा हूं अच्छे से nowadays मतलब आजकल it is possible to detect क्या कर सकते हैं mutated gene causing cancer तो कह रहा है आजकल possible है कि आप mutated gene जो gene mutate हो गई मतलब उसमें base pair change हो गए जो कि cancer cause करता है उसको detect कर सकते हैं by allowing it radioactive probe बनाके hybridize कर दिया जाए complementary DNA से in a clone of cells followed by detection using auto radiography तो पूरा step बताया है इनोंने कि अगर आपको जानना है कि कोई gene mutate हो गई और cancer cause कर रही है तो उसको radioactive probe से hybridize करके auto radiography से detect किया आ सकता है देखिए इसमें होता क्या है मैं आपको समझा दे रहा हूँ यह actually आपने अभी नहीं पढ़ा होगा micro array का concept होता है क्या होता micro array क्या होता है micro array में parallel बहुत से probe रहते हैं अब इसको इस तरीके से समझे कि जैसे एक plate है ठीक है और इस पर मैंने जो है माल लिजे एक gene है ठीक है यह normal gene है कैसी है normal gene ठीक है तो gene भी क्या होता है DNA होता है तो DNA है तो इसका अगर complementary strand में यहां पर लगा दूँ इसका अगर complementary strand यहां पर लगा दूँ और इसको जब इस player पर भेजूँगा तो complementary देखके यह क्या कर जाएगा इससे इससे bind कर जाएगा तो इस process क्या कहते है इस process की binding कहते है hybridization क्या कहेगा hybridize हो गया यह hybridization को अगर radioactive probe से रखा जाए तो इसको auto radiography से देखा जा सकता है क्यों क्योंकि जहां पर hybridization होगा वा रेडियक्टिविटी है और hybridization जहां जहां मतलब रेडियक्टिविटी होगी मतलब hybridize हुआ है जहां नहीं है hybridize हुआ वा रेडियक्टिविविटी अफजर्व नहीं होगी अब अगर कोई mutated gene आ जाती है mutated gene क्या होगी जिसका dna sequence change हो गया कहीं पर कोई base pair change हो गया तो इसका तो यह जो complementary strand था इसका तो इस पर जाकि यह bind नहीं करें क्योंकि इसको complementary strands नहीं मिलने है तो जब bind नहीं करेगी तो इसका hybridization भी नहीं होगा जब अगर normal का complementary लगा दिया तो यह तो hybridize कर जाएगा लेकिन यह hybridize नहीं करेगा तो इसकी visibility नहीं होनी चाहिए तो इसमें जो main answer जो आप करेगा वह मैं आपको बताते रहूं है option number D option number D क्यों है इसमें कहरा mutated gene does not appear on a photographic film as the probe has no complementarity with it ही। तो क्या होगा जब film है इस पे mutated gene दिखेगी ही नहीं और hybridization की नहीं हुआ ह़ा जब वह ब प्रोब जो था उससे जब क Empress ही नहीं किया hybridization ह नहीं हुआ होगा हिजिंग क्योंकि रेडियक्टिव प्रोब ता जब रेडिय तो वहां पर वो जीन दिखेगी ही नहीं और ऐसे ही डिटेक्शन हो जाएगा ओके क्लियर अगी चलते हैं नेक्स कोश्चन की तरफ कोश्चन नंबर टेन कोश्चन नंबर टेन कह रहा है कि अरिथ्रोपोईटिन हॉर्मोन विच इस्टुमिलेट आर्बीसी फॉर्मेशन रिस्प्रड्यूस भाई अब डैरेट कोश्चन है यह आप एक अरिथ्रोपोईटिन हॉर्मोन कहां बनता है और आपको पता यह आर्बीसी फॉर्मेशन में हे जहां उसकी जुक्स्टा ग्लोमुरल सेल्स बनाती है तो उसमें कई कोशन स्वाइब यह सब्सक्राइब को तुर सब्सक्रांवी आइसरे फिरिया कुशिंद इस हुआ आपको कोश्ण क्लिर होनेन चाहिए आई दें question number 10 की तरफ, question number 10 देखिए यह बात कर रहा है cockroach के respect में, which of the following characteristic is incorrect पूछा है cockroach में, ठीक है, तो हम सीधे बात करेंगी जो incorrect वाला है ठीक है, 10th abdominal segment in both sexes, यह यह भी statement सही है hyperpharynx lies within the cavity, यह भी सही है, और D भी सही है, इसमें देखिए ring of gastric CK, ठीक है, is present at the junction of mid gut and hind gut तो mid gut और hind gut के बीच में, क्या होता है, malfeasian tubules होते है mid gut और hind gut के बीच में, gastric CK नहीं होता है, यह four gut और mid gut के बीच में होता है, तो इसका सही answer, मतलब यही option गलत है, और यही answer है इसका, ठीक है, बाकी सभी statement सही है, इन सबको पढ़ लिजेगा हो सकता है, इसी से direct question बनके चला आए, ठीक है, कि जैसे in female, 7th, 9th sterner together form genital pouch, तो यह सही है, यह ऐसा question direct भी आ सकता है, सभी options पढ़ लिजेगा इसके, और सभी options एक question है, ठीक है, next question देखते है, question number 12, question number 12 कहे रहा है, कि which stage of meiotic pro phase, ठीक है, shows termalization of kiazmata as a distinctive feature, तो पूछ रहा है, किस phase में kiazmata का termalization हो जाता है, ठीक है, किस phase में, तो kiazmata कब बनता है, और termalization कब होता है, पैकिटीन, iboine, lepto team, zygot team, diakinesis, सही answer सकिया है, इसका सही answer है, diakinesis, ठीक है, stages आपको पता है, lepto team, zygot team, lepto team होती है, है न, lepto team होती है, zygot team होती है, उसके बाद क्या होता है,enger pardon, लेप्टोटीन होती है, जाइगोटीन होती है, पैकीटीन होती है, डिप्लोटीन होती है, और डायकाइनिसिस होती है, ठीक है, तो लेप्टोटीन में तो कंडेंसेशन होता है, कंडेंसेशन का प्रोसेस, और जाइगोटीन में तोगेधरनेस का प्रोसेस होता है, पैकीटीन म याद रखिए बहुत इपोर्टन अकसर करके एक क्वेशन पूछा जाता है कि क्रॉस ओवर रेकॉंबबिनेशन होता है एक्सजेंज ओफ क्रोमोसोमल सच्छमस वो पकटेटेटीन स्टेज में होता है वह गोवी लेट इन स्डेज में और कि अंसर कोड़ Satoshi में चलते हैं को दिट स्काइट किसके कहते हैं का आपको पता ही उगा ये होता है इसका अंसर इंटेस्टाइनल जूस को कहते हैं नेक्स कोश्यन देखिए यह भी डाय पॉटीक्षन है और याद भी कर लिजेगा कुर्शन अहुआ 14 केह रहा है कि無 restore the में जहां टीफिजन होता है वह पॉर्शल प्रिशर रपर तो इसका सब्ख्यर में हको अक्षिय सब्सक्रा एकर वर प्रपार्श्र नमबर उसको अच्छे से शांत कर लाओ partial pressure oxygen का जादर रहेगा 104 और 40 का combination रहता है आई दिखते है question number 15 देखे फिर आपको यहाँ पर matching करनी है matching के लिए यहाँ पर options दिये हुए है फाइजेलिया, lemulus, ensylistoma और pink tarda तो आपको पता है यह सब चीज़े क्या होती है आपको options मैच कराना है फाइजेलिस क्या है फाइजेलिस क्या है, Portuguese man of war कहलाता है ठीक है, lemulus क्या है, lemulus क्या होता है यह lemulus एक living fossil है ensylistoma क्या है, ensylistoma hookworm को कहते हैं तो pink tarda क्या हुआ, pink tarda हुआ, pearl oyster ठीक है, तो इसको आप याद कर लीजे और आपको पता भी होगा अई चलते हैं, easy question था, question number 16 की तरफ देखे, technical question है क्या कह रहा है, कि during the process of gene amplification gene amplification किसमें होता है PCR में, polymerase chain reaction using PCR if very high temperature is not maintained कह रहा है, अगर बहुत ज़्यादा temperature नहीं maintain किया जाए beginning में then which of the following step of PCR will be affected तो कौन से step PCR का effect होगा तो PCR में आप याद है PCR से पहले क्या होता है denaturation, फिर क्या होता है, annealing और फिर क्या होता है, extension यह आपको पता है तो अगर शुरू में high temperature नहीं दिया जाएगा, तो क्या नहीं होगा, तो शुरू का step नहीं होगा, वो है denaturation denaturation क्या होता है, दोनों strands अलग-अलग हो जाते हैं ठीक है डोनों strands अलग-अलग हो जाएंगे तो अलग-अलग होने के लिए temperature हाई चाहिए होता है temperature आप हाई नहीं रखें के denaturation होगा नहीं नहीं होगा तो annealing भी नहीं कर पाएंगे आई चलते question number 17 की तरह यह भी matching का question है यहां देखिए चार option दिए एसपर्जिलस नाइजर असीटो बैक्टर असीटी क्लॉस्ट्रीडियम और पूछ रहें कौन क्या चीज़ जेनरेट करता है direct question है तो आपको पता है लेक्टो बैसलेस का जहां नाम आए ठीक है डारेक्ट लेक्टेक असेट तो यह तो इसी से हो गया match असीटो बैक्टर एसेटी एसेटी लिखा हुआ है एसेटेक असेट आपको याद करने का तरीका बता दे है तो इस तरीके से आपको options याद भी रहने चाहिए जब पढ़ लीजे फिर आता है विच आफ़ फॉलॉइंग स्टेट्मेंट इसमें से कौन सा स्टेट्मेंट जो है रेप्रेजेंट रॉंगली रेप्रेजेंट बनाव इनकरेट बताना एक तरीके से इसको कहा है इनकरे पहला थीज मसल्स हा प्रसेंट इंगल्स और ब्लड वस्ल्स तो ब्लड वस्ल्स कि वाल क्या समूथ वसल्स से बनी यह तो है यह जान्यार फिर नगानते इसको इसमें समूथ मसल्स में ये भी सही है they are involuntary muscles involuntary यह यह भी सही है communication among the cells मतलब cells of the muscles performed by intercalated disc यह नहीं सही है intercalated disc जाओ होता है वो cardiac muscle में होता है smooth muscle में नहीं होता तो option number 4 इसका गलत है ठीक है आईए देखते है question number 19 question number 19 क्या कह रहा है chronic autoimmune disorder पहले बात कह रहा है autoimmune देखिए एक answer आ रहा है यहाँ पर autoimmune affecting neuromuscular junction किसको affect कर रहा है neuromuscular nerves और muscular जहाँ पर मिलती है nerves or muscles leading to fatigue weakening paralysis of skeletal muscle यह कौन सी बिमारी है gout है arthritis है muscular dystrophy है किमाइस्थिनिया gravis है अब देखिए सबसे पहली बात क्या है autoimmune कहा है तो इसमें autoimmune कौन सी यह है यह है तो वैसी answer आ गया और दूसरी बार यह neuromuscular junction को affect करती है तो इसका सही answer वैसे भी है ठीक है और तो यह हो गई autoimmune disease तो option यही से हो गया muscular dystrophy हो जाती है genetic disease और गाउट और arthritis आपको पता है जहाँ पे fluid में problem आई लगती स्वाइन फ्यूट्स में ओके आई शलते question number 20 की तरव easy question है लेकिन अक्सर करके लोग इसे गलत कर देते हैं persons with AB blood group क्या है AB are called universal recipients मतलब यह किसी को भी blood दे सकते हैं और only आप यह blood किसी का ही रेसीव कर सकते हैं लाट तो ओ वाले क्या के लाते हैं डोणर दो और यह वाले किसी का ह्याता है तो पहली बात तो पता होना चाहिकád कि AB blood group कब होगा अब ब्लड गृप जब होगा तो में antigen A और antigen B दोनों positive मतलब दोनों present होंगे तब दोनों present होंगे तो antibodies क्या होंगी इसकी missing होंगी antibodies कहां बनती है plasma में तो आपको यह option देखना है तो क्या होना चाहिए इसमें antibodies absent होनी चाहिए antigen A और antigen A present होना चाहिए ठीक है तो क्या कहा है absence of antibodies antigen A antigen B in plasma ठीक है तो यह option भी आपका गलत है absence of antigen A antigen B on the surface of RBC पर होता ही absence of antigen A antigen B in plasma यह भी गलत है और presence of antibodies antigen A antigen B in plasma यह भी गलत है देखिए इसमें option थोड़ा सा मैंने गलत लिख दिया है इसमें क्या होगा absence of antibodies and presence यहाँ पर क्या होगा presence of ठीक है तो यहाँ पर presence होगा तो antibody नहीं होगी और antigen A और antigen B present होगा तो यह option number A इसका सही answer है अब आप याद रखिए AB blood group universal recipients हैं किसी का भी blood ले सकते हैं क्योंकि इनके अंदर antibodies नहीं होती antigen A और antigen B present रहता है और plasma में होता है ठीक है और ओ जो universal blood groups जो होते हैं वो universal donor कहलाते हैं क्योंकि किसी को भी blood यह donate कर सकते हैं क्योंकि इनके आई चलते question number 21 की तरफ तो यह last question है देखिए पिछली बार मैंने जो वीडियो generate किया तो उसमें विससे गलती हो गई थी उसी यह correction है यह कुछा था in the exponential growth equation यह equation में E क्या represent करता है ठीक है तो इसमें मैंने गलती से exponential बता दिया था तो actually इसका answer है base of natural algorithm याद रखिएगा mathematics का इक question था गलती हो गई तो base of natural algorithm E को represent करता है तो friends हमाई थे आची question ऐसी question में आपको provide करते रहेंगे बने रहे माई चनल साथ subscribe कर लिए best of luck and